Uniform shirt के लिए साधारण प्लेकेट सिलना। चूँकि हमने यूनिफॉर्म शर्ट के सामने के पीस के कपड़े मार्क करके काट लिए हैं, अब हम देख सकते हैं कि किस तरह सामने के पीस के साधारण प्लेकेट सिले जा सकते हैं। उद्देश्य, इस पाठ के अंत में आप यूनिफॉर्म शर्ट का साधारण प्लेकेट सिल पाएँगे। आइए यूनिफॉर्म शर्ट का साधारण प्लेकेट सिलने के लिए ज़रूरी औज़ार और सामग्री से परिचित होते हैं। वे हैं कटे हुए यूनिफॉर्म शर्ट के सामने के पीस, मैचिंग धागा, नापने की टेप, छोटी कैंचियाँ, सिलाई मशीन। आइए देखते हैं कि यूनिफॉर्म शर्ट के सामने के पीस पर साधारण प्लेकेट कैसे सिलते हैं। बाद में यहीं पर बटन और कांच सिले जाते हैं। इसके लिए पहले शर्ट के पीस का सीधा कटा हुआ किनारा पौना इंच उल्टी तरफ़ मोड़िए और मोड़ को दबाइए। यह मोड़ निचले किनारे के नॉच से और बिंदु 12 पर के आकार दिए गए कोने से सीधी लाइन में होना चाहिए। फिर वापस कटे हुए किनारे को पौना इंच मोड़िए और मोड़ को दबाइए। मुड़े हुए किनारे पर टॉप स्टिच कीजिए। दूसरे सामने के पीस पर भी ऐसा ही कीजिए। एक बार निचला हिस्सा आपकी बाईं ओर होगा और दूसरी बार निचला हिस्सा आपके दाईं ओर होना चाहिए। इससे यह पुष्टि होगी कि हमने शर्ट के सामने की तरफ़ का एक दायां और एक बायां हिस्सा बना लिया है। बिना रंग या डिज़ाइन के सादे कपड़े में गलती करके दोनों प्लेकेट एक ही तरफ़ सिल देना एक आम बात है। आखिर में गले की तरफ़ से काटते हुए अतिरिक्त किनारा निकाल दीजिए।
इस पाठ में हमने सीखा है कि किस तरह uniform shirt के सामने के पीस के साधारण प्लेकेट सिल सकते हैं। समापन से पहले आइए uniform shirt के सामने के पीस के साधारण प्लेकेट सिलने के लिए ज़रूरी मुख्य मुद्दों पर गौर करते हैं। वे हैं, कदम एक, शर्ट के पीस का सीधा कटा हुआ किनारा पौना इंच निचले किनारे के नॉच से और आकार में किए हुए कोने से सीधी लाइन में रखते हुए उल्टी तरफ़ मोड़िए और मोड़ को दबाइए। कदम दो, फिर वापस कटे हुए किनारे को पौना इंच मोड़िए और मोड़ को दबाइए। कदम तीन, मुड़े हुए किनारे पर टॉप स्टिच कीजिए। कदम चार, दूसरे सामने के पीस पर भी ऐसा ही कीजिए। इसके साथ हम इस पाठ के अंत में आ चुके हैं।